जय हिंद स्टूडेंट्स, मिशन वर्दी में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और इसमें हमने लिया है टेन वर्ड्स जो काफ़ी इम्पॉर्टेंट है। जैसे पिछले वीडियो में हमने देखा था Antonyms, हम सोच रहे हैं कि आप लोग के लिए डेली एक कम से कम vocab session आप लोग को कराऊं प्रैक्टिस, ठीक है। Practice makes a man perfect, you know very well. तो आइए देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर वन से। क्वेश्चन वन है perpetual. Perpetual means what? Without stopping, जो बिना रुके हुए चले, लगातार कह सकते हैं, हमेशा के लिए, ठीक है। और ट्रांजिटरी का मतलब क्या होता है? क्षणिक, ठीक है, क्षणिक होता है। इस सेशन में थोड़ा सा हम फास्ट देखेंगे वर्ड को, because time को हमको देखते हुए चलना है, ठीक है ना। सीजलेसली, सीजलेस, सीजलेस समझते हैं ना, सीज मतलब क्या होता है? बंद, जो मतलब बिना बंद के चले लगातार, कंटिन्यूअसली समझ ही रहे हैं। इंड्यूरिंग का मतलब होता है टिकाऊ। पीर मीन्स होता है, सेकेंड वर्ड है पीर, पीर मीन्स होता है झांकना, ठीक है। एंड अकॉर्डिंग टू ऑप्शन हमारा कौन सा हो जाएगा? इन्फेरियर हो जाएगा। इन्फेरियर का मतलब होता है ना तुच्छ। लुक मीन्स देखना होता है, इक्वल समझ ही रहे हैं, बराबर, मैच मतलब मिलना, मिलान करना, ठीक है। यानी हमारा कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बाबू हो जाएगा सेकेंड, इन्फेरियर। थर्ड है इविंस। देखिए इविंस का मतलब होता है not comply, मतलब कोई भी चीज़ को लागू नहीं करना, ठीक है। हमारा कौन सा हो जाएगा? कंप्लाई हो जाएगा, ठीक है। Declare you know very well, निर्णय, प्रूव, साबित करना। फोर्थ वर्ड है एक्सक्वासाइट। एक्सक्वासाइट का मतलब होता है बाबू जैसे जो क्लीन हो, ठीक है, क्लीन हो हमारा, उसको हम लोग बोलते हैं स्पष्ट हो। इसका कौन सा हो जाएगा? रफ हो जाएगा, rough you know very well, ठीक है। इलेबोरेट समझ ही रहे, ये भी स्पष्ट होता है, ये तो इसका साइनो हो जाएगा। नेक्स्ट है ग्रम्पी। ये बहुत बार पूछा हुआ क्वेश्चन है, grumpy you know very well. Grumpy means होता है अनप्लीजेंट, ठीक है। ग्रम्पी मीन्स क्या होता है? अनप्लीजेंट, इसका हो जाएगा प्लीजेंट, ठीक। Irritable you know very well, irritate होता है ना, उसी से बना हुआ वर्ड है इरिटेबल। नेक्स्ट है सिक्स नंबर हमारा ऑफिसियस। देखिए सिक्स नंबर थोड़ा सा इंपॉर्टेंट वर्ड है। देखिए ऑफिसियस का मतलब होता है ब्रेवरी, हम लोग बोल सकते हैं बहादुरी, बहादुर, ठीक है, बहादुर बोल सकते हैं। हमारा क्या हो जाएगा? टिमिड हो जाएगा, ठीक है। Rude you know very well, intrusive, busy, व्यस्त। क्वेश्चन नंबर सेवन डिग्रेस। देखिए डिग्रेस मीन्स होता है, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, नॉट स्टे एनीवेयर, ठीक है। इसका कौन सा ऑप्शन हो जाएगा हमारा? स्टे हो जाएगा, ठीक है। डेविएट, डेविएट का मतलब होता है मुड़ना, ड्रिफ्ट करना कोई भी चीज़, ये तो ड्रिफ्ट हो गया, ठीक है। नेक्स्ट है एट, ठीक है।
एरेन है, A double R A I G N. Arraign means होता है जैसे बाबू एक एक्यूज, दोषी, ठीक है। एरेन मीन्स क्या होता है? दोषी होता है। इसका कौन सा हो जाएगा हमारा option number D, free. Free means आज़ाद। ये देखिए सब एक दूसरे का क्या है, आप देख सकते हैं ये सारा का सारा एक दूसरे का है हमारा साइनोनिम्स, बट हमको एंटो देना है इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन, नाइन है हमारा, देखिए फ्लोरिड, ठीक है। नाइन नंबर हमारा क्या है बाबू? फ्लोरिड। फ्लोरिड का हो जाएगा हमारा प्लेन। फ्लोरिड मीन्स होता है जैसे टेढ़ा मेढ़ा बोल सकते हैं, ठीक है, अस्पष्ट भी बोल सकते हैं इसको, ठीक। और plain means you know very well सादा, ठीक है, इसीलिए हमारा फ्लोरिड हो जाएगा, ठीक। प्रिटेंटियस एक अच्छा वर्ड है, प्रिटेंड होता है ना दिखाना किसी भी चीज़ को, हमारा कौन सा हो जाएगा? प्लेन हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट एंड लास्ट वर्ड है इनकार्सरेट, ठीक है। इनकार्सरेट का मतलब होता है, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, कन्फाइन, इसका भी मतलब होता है दोषी ही, ठीक है। और रिलीज, रिलीज का मतलब क्या होता है? आज़ाद करना, किसी को छोड़ना। कॉमिट का मतलब क्या होता है? गलती करना, ठीक है। और कन्फाइन का मतलब भी होता है दोषी। I hope कि आपको ये बहुत ही अच्छा लगा होगा। ऐसे ही बहुत सारे आप लोग के लिए हम डेली वोकैब लाते रहेंगे। अगर आपको अच्छा लगे तो आप चैनल को सब्सक्राइब करिए, अपने दोस्तों के बीच शेयर करिए, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।